हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप I hope आप अच्छे होंगे Home Knowledge में आपका स्वागत है Home Knowledge, Family Knowledge जहां guys Home Knowledge और Family और Home की बात आती है वहां हर कोई चाता है कोई भी जानकरी मिले पूरी तरह सच्ची और साफ और इमानदारी से मिले तो इसलिए अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए क्योंकि मैं आपके लिए लेके आती हूँ एक ऐसी वीडियो जो बिल्कु प्योर होती है और सही होती है ये प्रोडेक्ट की आज जी हां ये प्रोडेक्ट की आज में आपको होमनोले में बताने वाली हो ओर्थोपेडिक हीट बेल्ट अल्टिमेट इन पेन रिलीफ रेगुलर यूज आईज ये जो हीट बेल्ट है ये हेल्थ के लिए बहुत बड़ी है अगर किसी को तेज पेन होता है तो रिलीफ बड़ी चल देती है तो अब मैं आपको इसकी जो खूबियां बताऊंगी और साथ में मैं आपको बताऊंगी कि जल में और इसमें क्या फरक लगता है आपको ये देखिए ऐसी अमेजिन वीडियो देखनी हो तो मेरे चैनल को जुरूर सस्क्राइब कीजिएगा इसमें से एक ये निकला है काट जिसमें बताया गया है कि आपको कैसे यूज करना है कैसे कैसे कहां कहां बांच सकते हो ये सारा इसमें बताया गया है अब निकालते हैं हम में आइटम यानिक बेल्ट को यह हीट बैट यूज करी जाती है घर में तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने वीडियो के साथ यह वीडियो शेयर करूँ क्योंकि जब पेन होता है तो हर कोई कहता है बैई किसी तरह ठीक हो जाए हम तो मर गए यह देखिए में बैल्ट है जो वो यह है इस बैल्ट को आप शोल्डर पे लेग पे जहां भी आपको पेन फील होता है यूज कर सकते हो यह इसके उपर वाला कपड़ा है यह देखिए आपने इसको इसके अंदर ऐसे डाल ले है डाल दिया है मैं खुद दिजूच कर क्या पताती हूं यह दिखिए क्या यह है एलस्टिक है हर एक का साइज अलग होता है बोड़ी का साइज अलग होता है कमर में बाद नहीं है कोई पतला है कोई मोटा है अपने हिसाब से अर्जस्ट करने के लिए लास्टिक इसलिए दि और साथ में है ये रिमोट सिस्टम तो इखे गाइस आपको इसको प्लग में लगाना और कुछ नहीं करना एक प्लग में लगाके और यह दूसरा इसका कोर्णर है यह वाला यह कोवर्णर है यह इधर ऐसे करके मां भी लगा के बताती हूं आपको मेरे पास एक लगड़ है मैंने प्लग उसमें लगा दिया है एक कुणना मैंने यहां लगा दिया है यह है इसका रिमोट अब आप कह रहे होगे लाइट तो जलने रही लाइट इसकी ऐसे जले ही यह देखिए आपने अपने जितना हीट से है सकते हो यह देखिए वन नमबर आ गया टू नमबर आ गया और थ्री नमबर आ गया यनिकि आप अपनी फैसल्टी उनसार कम जादा कर सकते हो हाई भी है लो भी है और मीडियम भी है और यहां ही लाइट जलेगी यहां कोई लाइट नहीं जलेगी और बहुत बढ़िया कमपनी का यह फ्लैम निकों यह जो है यह 220 से 240 वोल्ट तक कीचता है अगर मैं आपको कहूं कि यह जो चीज इतनी बढ़िया है और इसका प्राइ अगर हम देखें तो हैल्थ से लेके बढ़कर कुछ नहीं होता किसी ओर्थो किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो पंचेसो अराम से देखने देखने की फीस है यहनी कि कंसल्टेशन पंचेसों से कम नहीं है और आप इसको यूज करके थोड़ी बहुती पेन होती है अपने अराम दे लाइफ निकाल सकते हो जब भी आप कहीं जाओ टूर एंट ट्रेवल में कहीं जिसको क्योंकि इस चीजों की जिसको जुरूरत पड़ती है उनको पड़ती है मैं भी जाती हूँ कहीं साथ लेके जाती हूँ कहीं भी पेन हो जाता है तो इसलिए इनको आप साथ मे केरी करने में कोई दिक्कत नहीं होगी एक छोटी सी है वैसे आप कमर की बेल्ट लेती हो जो शोल्डर में डालने वाली पीछे मेगनिट सिस्टम होता है उसका इतना बड़ा तो लिफाफा बन जाता है और यह देखिए यहां इन्होंने कमर पर बांद के दिखा रखी है अब इसको लगाने के बाद पेन का इसलिए अच्छी रहती है यह कि अपने अनुसार आप हीट गटा सकते हो बढ़ा सकते हो अब मैं बताती हूं इसकी एक साल की एक साल की गारांटी है इन सब चीजों के साथ आपको यह मिलेगा और इसका जो प्राइज है शोप से मैंने करीद सब्सक्राइब करने के लिए सही रहती है अगर कोई हेल्दी इंसान है वो कमर के नीचे रखता है फट जाए तो वो हाम करती है है वजन में हर जगा बचा के रखना पड़ता है क्यारी करने के लिए भी दिक्कत है यह है हीट बैग ठीक है आप कहीं कैरी नहीं कर सकते जरूज़त पड़ने पर यह भी काम आती है लेकिन अगर आपको बैस्ट रजल्ट चाहिए आपको लगे भी कहीं बैठे हो आप चेर पर बैठे हो कहीं बैठे हो आप अपने हिसाब से बांद के काम भी कर सकते हो अपने हिसाब से हीट भी एरजस्ट कर सकते हो, जैसा भी हो आपने अपने हिसाब से चलना है इसने बेल्ट में आपको पेन से रिलेक्स देना है यह बहुत बड़ीया बेल्ट है और आप जानते हैं कि जब भी कोई चीज में मुझे 100% result मिलता है तो मैं तभी इसकी वीडियो बनाती हूँ अगर आप इसको यूज करते हैं तो इसको फ्लीज 30 मिन्स से ज़्यादा यूज मत कीजिए क्योंकि वो आपने बोड़ी पे लखाना है ज्यादा हीट अच्छी नहीं है दो गंटे के बाद फिर दुबारा कर सकते हैं 9 feet का इसको पासटर का अतार है केबल है अगर आप कहीं दूर बैठे हो तो ये अराम से बेड़ पे सोफे पे प्लक बोना चाहिए दूर से भी अटेच करके इसको यूज कर सकते हो और दिन में इसको 3 टाइम यानि कि 3 टाइम इसको यूज कर सकते हो ये मैंने आपको सारा इसी बेल्ट का बता दिया है और आप देखिए कि ये बेल्ट बहुत बढ़िया है आपको एक चीज मैं साफ तोर पे बता देने चाहती हूँ ये जो बेल्ट है मैंने केमिस्ट की शोप से यानि कि शोप कीपर से करीद दी है मैंने ये कोई एमा जोन सी या ओनलाइन नहीं करीदी क्योंकि ओनलाइन करीदने के बाद साठे सासूर पे गी बेल्ट है किसी वक्त कोई कमी निकल आती है साल की गरंटी है तो उस पे बहुत दिमाग खराब होता है अगर आप लोगो इसको करीदना चाहते है डिसकाउंट उतना ही है आप इसको शोप पे ही खरीदे वही बेनिफेट होगा क्योंकि शोप कीपर को आप कह दोगे तो वो चेंज करके दूसरी दे दिता है ये देखिए इसका जो MRP है 900 यानि कि 899 मैंने लिया है 750 में रेजिस्टर्ड है रेगलर यूज कर सकते हो और ये बहुत देख के बड़े हिसाब से ये सब के पेन को देखते हुए हड़ियों के दर्द को देखते हुए ये बनाई जाई है और डक्टर किसी भी अच्छे डक्टर के साथ पास जाओगे आपको वो जब हीट बैल्ट की बात आएगी तो इसी को भी स्रजस्ट करेगा यूज करने के लिए तो ये थी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो जाँ आपको सच्ची और साफ वीडियो चाहिए तो प्लीज इस मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकु मत बोलिए क्योंकि सस्क्राइब करना बिलकु फ्री है आज तक के लिए इतना ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे सी प्रोडेक्ट के साथ तब तक के लिए गोड ब्लेस यू और बाइबाइब